हाय फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। फ्रेंड, आज की इस वीडियो में हम आपको एक इंपॉर्टेंट नोटिस के बारे में बताएंगे कि जो Drrammanoharloheyaavdhuniversity अयोध्या जो है, वहाँ से उन्होंने एक नोटिस जारी की है कि जिन स्टूडेंट ने अभी तक अपने examination form को फिलअप नहीं किया है, वो लोग जल्द से जल्द अपने examination form को फिलअप कर दें। यह जो नोटिस है वह यहाँ पर डेट देख सकते हैं 15 अक्टूबर की है और इसमें यह साफ-साफ लिखा गया है कि ऐसे सारे स्टूडेंट जिन्होंने अभी तक अपने examination form को फिलअप नहीं किया है, यानी कि आप सब जानते हैं कि जो फॉर्म सबमिशन की जो डेट है वो समाप्त हो गई थी, लेकिन छात्र हित में एक बार फिर से यूनिवर्सिटी ने अपने पोर्टल को फिर से open किया है और उन्होंने कहा कि आप लोग जल्द से जल्द अपने examination form को फिलअप कर दें। तो ऐसे सारे स्टूडेंट जिन्होंने अभी तक अपना examination form fill up नहीं किया है, वो लोग जल्द से जल्द अपना examination form fill up करके अपने कॉलेज में सबमिट कर दें। इस नोटिस में यह लिखा गया है कि यथा सभी संबंधित छात्र छात्राओं को सूचित किया जाता है कि N I P, N I P जो 2000 यानी कि एन ई पी ट्वेंटी तो दो हज़ार बीस जो है उसके अंतर्गत B A, B S C, B com प्रथम, तृतीय एवं पंचम सेमेस्टर एवं परास्नातक M A, M S C, M com प्रथम एवं तृतीय सेमेस्टर के आवासीय या महाविद्यालय सत्र 2024-25 की परीक्षाएं अतिशीघ्र कराना, कराया जाना है। छात्र हित में अंतिम अवसर प्रदान करते हुए ऑनलाइन परीक्षा आवेदन पत्र निम्न स्नात निम्नानुसार स्नातक प्रथम, तृतीय एवं पंचम सेमेस्टर तथा परास्नातक प्रथम एवं तृतीय सेमेस्टर हेतु निम्नानुसार B A, B S C, B com तृतीय सेमेस्टर एवं पंचम सेमेस्टर एवं M A, M S C, M com तृतीय सेमेस्टर से संबंधित छात्र छात्राओं के ऑनलाइन परीक्षा आवेदन पत्र दिनांक थर्टी यानी कि तीस, तीस सितंबर 2024 को उन्होंने स्टार्ट किया था और इसको, इसकी जो डेट थी वह 7 अक्टूबर 2024 तक थी, जो कि समाप्त हो चुकी है। लेकिन एक बार यूनिवर्सिटी ने फिर से अपने पोर्टल को open किया है और छात्र छात्राओं के लिए एक अंतिम अवसर है, जो कि जो लोग अभी-अभी अपना examination form नहीं भर पाए हैं वो लोग दोबारा इसे फिलअप कर सकते हैं। इसके लिए छात्राओं, छात्र छात्राओं के लिए ऑनलाइन परीक्षा आवेदन पत्र भरने की या शुल्क के साथ सबमिट यानी कि परीक्षा फॉर्म को सबमिट करने की जो डेट है, यानी कि अपना परीक्षा फॉर्म आप 17 अक्टूबर से लेकर 22 अक्टूबर तक इसे आप फिल कर सकेंगे और अपने कॉलेज में इसे आप या तो 17 के बाद ही तुरंत ले जाकर जमा कर दें, यानी कि ऑनलाइन करके तुरंत ही जमा कर दें, या फिर जो महाविद्यालय में जो छात्र छात्राओं के जो examination form जिन्हों जो फिल किए हैं उसकी उसको सबमिट करने के लिए जो आखिरी डेट है वह तेईस अक्टूबर 2024 है। तो इस डेट को ध्यान में रखते हुए आप सभी लोग अपना Examination form जो लोग अभी तक नहीं सबमिट किया है, वो लोग सत्रह अक्टूबर से लेकर बाईस अक्टूबर तक अपने Examination form को ऑनलाइन फिल करके अपने कॉलेज में तेईस अक्टूबर तक जमा कर दें। और कॉलेज उसको फॉरवर्ड वगैरह करेगा तो उसकी जो डेट है वह चौबीस दस दो हज़ार चौबीस यानी कि चौबीस अक्टूबर तक आपका कॉलेज आपके जो Examination form है उसको फॉरवर्ड करेगा यूनिवर्सिटी को। तो आप अपना काम जल्द से जल्द पूरा कर लें, अपना काम यानी कि अपना जो Examination form है उसको फिल करके अपने कॉलेज में सबमिट कर दें, बाकी का काम आपका कॉलेज करेगा। तो इसलिए आप लोग जिन लोगों ने अभी तक अपना परीक्षा फॉर्म नहीं जमा किया है, यानी कि जिन लोगों ने अभी तक अपना परीक्षा फॉर्म को ऑनलाइन नहीं भरा है, वो उसको भरकर अपने कॉलेज में बाईस दस दो हज़ार चौबीस तक उसे ज़रूर जमा कर दें। और यहाँ पर और भी चीज़ें लिखी गई हैं, ये सब है। तो यह एक सूचना थी जो कि यूनिवर्सिटी के द्वारा बताई गई थी। तो इस सूचना को आप ध्यान में रखते हुए अगर आपने अभी तक अपना परीक्षा फॉर्म सबमिट नहीं किया है तो उसको अपने कॉलेज में ले जाकर उसे सबमिट कर दें ऑनलाइन फिल अप करके। ऑनलाइन फिलअप करने में ऑनलाइन आप फिलअप कीजिए, उसके बाद फिर उस जो प्रिंट आउट है उसको ले जाकर अपने कॉलेज में जमा कीजिए। कॉलेज की जो फ़ीस वगैरह है वो सब लेंगे, क्योंकि जो सेमेस्टर की फ़ीस रहती है पूरी फ़ीस ले ली जाती है कॉलेज के द्वारा। तो फ़ीस के साथ और अपना जो ऑनलाइन परीक्षा फॉर्म फिलअप किए हैं उसको दोनों ले जाकर अपने कॉलेज में जमा करें। तो आज की एक छोटी सी वीडियोज़ में हमने एक इन्फॉर्मेशन के बारे में आपको बताया कि जो डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी है, उन्होंने यह सही सही बताया कि अगर आपने अभी तक अपना Examination form नहीं भरा है तो एक बार दोबारा उन्होंने पोर्टल को open किया है। इस डेट के अनुसार यानी कि बाईस दस दो हज़ार चौबीस तक आप अपने Examination form को ज़रूर से ज़रूर ऑनलाइन कर लें और चौबीस तक अपने कॉलेज में जमा ज़रूर कर दें। चौबीस का तेईस तक ज़रूर जमा कर दें, बाकी चौबीस को कॉलेज, चौबीस तक आपका कॉलेज उसे फॉरवर्ड कर सकेगा। तो यह एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी। तो अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियोज़ को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें।